हलो एंड वेलकम एवरीवन दा ओनलाइन गुरू में मैं सुनिल शर्मा अब सभी का स्वागत करता हूँ आज की इस सेशन में ध्राश्ट्रिय मिलिटरी स्कूल्स के कॉमन इंटरेंस टेस्ट टूथाउजन ट्वेटी टू के क्लास सिक्स और नाइन्थ एंटरेंस का जो फॉर्म भरा जाएगा उससे रिलेटेड हम लोग स्टेप बाई स्टेप एक फॉर्म कम्प्लीटली फिल करेंगे ताकि आप आसानी से समझ सकें कि आपको क्या-क्या डॉकुमेंट्स लगेंगे आपको कौन-कौन से instructions को फॉलो करना है और आप कैसे यहाँ पे क्या करपाएंगे फॉर्म को फिल करपाएंगे तो बने रहीएगा हमारे साथ स्टार्टिंग से लेकर end तक ताकि आप आसानी से ये देख सकें कि form fill कैसे करना है और अगर आप हमारे साथ चोड़कर online classes के तुरू prepare करना चाहते हैं तो दिये गए number 777-6534-68 पर whatsapp के तुरू भी details ले सकते हैं तो इसी प्रकार के regular sessions देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon प्रेस कीजिए और साथ इसाथ वीडियोज को उन सभी लोगों के साथ भेजें उनको forward करें जिनको इसकी जरूरत है पोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच कहुना चुनियत ली online guru बाई सुनील शर्मा को और करे अपने RIMC और RMS का सपना साकार डाउनलोड दिया है नाओ तो चलिए अब हम आच चुके हैं राश्ट्रे मिलिटरी स्कूल्स की official website पे इसके लिए आपको क्या करना है राश्ट्रे मिलिटरी स्कूल्स डॉट एडू डॉट इन पे जाना है जैसे ही आप इस पे आते हैं आपको इस टाइप से एक website दिखेगी इस website पे CET corner पे देखिए click here for online registration जैसे ही आप इसे click करते हैं तो आपके सामने एक tab open हो जाएगा और इस tab के अंदर आपको CET से related terms and conditions दिये हुए हैं इन terms and conditions को आप पहले पढ़ लें ताकि आप apply करें और आपका form reject ना हो ठेक है तो reject ना हो आपका form इसलिए आपको सारी details को minutely पढ़ना जरूरी है पहला आपको भूल रहा है कि form आप सिर्फ online भर सकते हैं और website आपके सामने मैंने खोल रखी है second आपको दिया गया है कि only one application form is to be submitted का मतलब क्या होता है आप एक बच्चे का एक class के लिए सिर्फ एक ही form यहाँ पे fill करेंगे ठीक है दूसरा form यहाँ पे आप fill नहीं कर सकते if a candidate submit more than one application form अगर आप एक से ज़्यादा form भरते हैं same level के लिए same class के लिए तो all the forms all the application form shall be summarily rejected without any notice सारा form आपका जो है वो reject कर दिया जाएगा तो ध्यान रखें सिर्फ एक ही application form आपको एक level के लिए fill करना है candidate must follow the instructions strictly आपको instructions को पूरा यहाँ पे मानना है otherwise क्या कर देंगे disqualify कर देंगे candidate must ensure आप जो email address यहाँ पे भरने वाले हैं और जो mobile number अप यहाँ पे provide करने वाले हैं यह parent का email address और mobile number होना चीए क्योंकि सारी information जो है यह आपको क्या करते हैं भेजते हैं आपके email पे और आपके SMS के थूँ जो mobile number आपने provide किया है तो number और email address accurate देंगे उसमें कोई भी गलती नहीं करेंगे apply for the application registration तो सबसे पहला step क्या होगा कि आपको अपना email id और mobile number के थूँ apply करना है second step क्या होगा यहाँ पे आपको उसके according एक system generated application number मिलेगा उसे system generated application number को आपको email और आपको SMS के थूँ भेजा जाएगा इसे आप समहाल के रखेंगे क्योंकि आगे आपका admit card download हुआ या फिर आपका result हुआ वो सब इसी के थूँ मिलेगा otherwise आप login नहीं कर पाएंगे उसके बाद आपको documents upload करने पड़ेंगे जो documents required है और वो actual form में इसकी details भी आगे आपको मिलने वाली है कि आपको क्या-क्या document upload करना है इसका हम ध्यान रखेंगे step number four है आप यहाँ पे fees payment करेंगे चाहे आप debit card से करें credit card से करें net banking से करें UPI से करें लेकिन आपको उसका proof रखना पड़ेगा क्योंकि अगर मान लेते हैं bank का कोई error होता है तो वो automatically आपके पास amount resubmit हो जाएगा वापस आपको मिल जाएगा फिर कुछ दिनों बाद जब आप successful payment कर चुके हैं आपको एक registration number भेज दिया जाएगा email address and mobile number पे जिसके थूँ आप download कर सकेंगे अपना acknowledgement receipt कि आपका form भरा जा चुका है ठीक है इसके लिए आपको कुछ दिन wait करना पड़ सकता है candidate can make the fee payment immediately after successful submission जैसे ही आप submit करते हैं आप fees payment कर सकते हैं the final submission of CET exam application form complete नहीं होगा जब तक आप step 3 and 4 complete नहीं करते हैं RMS किसी भी type का request accept नहीं करेगा fees से related reject हो गया हो तो वापस से related इस टाइप का कुछ भी accept नहीं करेगा online information जो आपको देना है वो क्या क्या देना है reject हो जाएगा मतलब सारी ही चीजें आपको correctly फिल करना है RMS की किसी भी तरीके की जवाबदारी यहां पर नहीं होगी ठीक है बाद में आपको edit या modify करने का भी option नहीं मिलेगा लेकिन अगर आप final submission के पहले करते हैं तो आप delete application form पे जाके उसे delete करके दुबारा भर पाएंगे लेकिन आपका जो form fees है वो refundable नहीं होगा इस चीज को आप ध्यान रखेंगे सारे information का आप carefully ध्यान रखेंगे और सारी चीजों को आप follow करेंगे उसके बाद आप आगे बढ़ेंगे ठीक है तो यह सारी चीजें पढ़ने के बाद आपको क्या करना है इस चेक बॉक्स को क्लिक करना है और I agree पे submit करना है जैसे ही आप I agree पे submit करते हैं आपके सामने एक नया विंडो ओपन हो चुका है यहाँ पे admission for राश्ट्रे मिलेटरी स्कूल चैल अजमेर बैलगाम बैंगलूरू धौलपुर class 6 & 9 दिखा हुआ है और उससे related information है डाउनलोड कर सकते हैं आप prospectus आप registration कर सकते हैं जो date है वो 10 सितंबर लास्ट है ठीक है 10 सितंबर से 10 अक्टूबर तक आप form भर सकते हैं अब आपको क्या-क्या चीजें चाहिएंगी उसके बारे में भी लिखा है scanned copy of the photograph ठीक है बच्चे की जो photograph है वो चीएगे यहां पर यह photograph चीएगी JPEG या फिर JPEG image format के अंदर और 500 KB से कमकी होनी चीए इस चीज का ध्यान रखें तो इसलिए मैं बहतर सजेस्ट करूंगा आप किसी cyber cafe में जाके form fill करें तो ज्यादा आसानी से आप कर पाएंगे आपक जो के बी से छोटा होना चीए ठीक है detailed of online payment और registration fees के लिए अब तयार रहेंगे ठीक है अब दो option है पहला तो registration और दूसरा है login जब आप पहली बार आ रहे हैं तो आपको registration की requirement है login आप बाद में करेंगे तो पहले आपको registration की requirement है आपने registration को click किया जैसे ही आप registration को click करते हैं आ information क्या क्या भरती है देखो सबसे पहले बोला है personal information जिसमें class select करना है तो class 6 या 9 तो class 6 में जैसे ही आप जाते हैं तो gender male या female आप यहाँ पे choose कर सकते हैं ठीक लेकिन class 9 में जब आप जाते हैं तो सिर्फ male का ही option है class 9 में girls allowed नहीं है ठीक है तो आपको क्या करना है class 6 या 9 जो भी आपको form भरना है majority of the student class 6 के होते हैं तो मैं यहाँ पे class 6 पे जा रहा हूं mail पे जा रहा हूं बाकी information आप अपने according change करते रहेंगे अब यहाँ पे जैसे आपको student's name दिया हुआ है as per school record ठीक है मैं starting के लिए मेरी खुद की information यहाँ पे आपको भर के दिखा देता हूं आप according कर सकेंगे ठीक है तो सुनिल कुमार शर्मा मैंने फिल कर दिया आप बच्चे की details as it is जैसे आप पे record में फिल करेंगे email id आपसे मांगा गया है तो सुनिल कुमार शर्मा 415 at the rate gmail.com मैंने डाल दिया है इसके बाद मुझसे पूछता है mobile number तो मैं यहाँ पे अपना mobile number एंट 653468 और जैसे ही मैं यह सारी चीज़ें कर देता हूं उसके बाद मुझे क्या करना है submit पे click करना है ठीक है submit पे click कर दीजिए जैसे ही आप submit पे click करते हैं यह आपके सामने एक नया window open हो चुका है जहां पर यह details दिखा रहा है कि भई आप्लिकेशन जो है सुनील कुमार शर्म के नाम पे हैं आपने जो क्लास चूज किया है वो क्लास 6 है जेंडर मेल है इमेल अड्रेस है और यह आपका मोबाइल नमबर है ठीक है अब अगर आपकी इंफर्मेशन ठीक है तो आप आगे बढ़े नहीं तो आप एडिट करके इसको चेंज कर सकते हैं ठीक है उसके बाद य मुझे क्या क्या चीजें रखनी है एप लाइकरने के लिए अगर मैं आता हूं ओबी सी क्रीमी लेयर के अंदर तो स्टूडेंट एकट पो इसी क्रीम लेयर थो आपको क्या करना के JCO OR civilian slash officer में अब जो JCO या OR category के हैं वो क्या करेंगे इसके अंदर fill करेंगे अगर किसी की death हो रखी है ठीक है war के time period पे तो killed in action category के अंदर भरेंगे और जो general civilian है या फिर officer category है वो क्या करेंगे only world of civilian slash defense officer not JCO and OR में fill करेंगे ठीक है not JCO and OR में fill करेंगे अब इसके लिए मैं आपको थोड़ा सा example के through बता देता हूँ मान लेता हूँ कि आप OBC category में है creamy layer के अंदर आते हैं और आपको कोई भी benefit नहीं है तो आप क्या करेंगे JCO, OR civilian officer में fill करेंगे अगर आप JCO and OR के अंदर हैं तो आप क्या करेंगे JCO और OR के अंदर ही fill करेंगे फिर अगर killed in action है तो ये वाला fill करेंगे और civilian है तो not JCO और OR के अंदर आप फिल करने वाले हैं, ठीक है, अब आपको बूला गया है कि उचित स्रेनी का चैन करें, तो मैं यहाँ पे चुकि जेनरल कांडिडेट का हूँ, तो देखिए यहाँ पे आ रहा है जेनरल OBC, क्रीमी लेयर या नॉन क्रीमी लेयर, तो अगर मैं जेनर in action, civilian या defense में आता हूँ, तो भई मैं civilian में आता हूँ, तो मैं civilian पे क्लिक करूँगा, अगर आपके parent, JCO या OR काटेगरी में हैं, तो आप JCO and OR को select करेंगे, अगर किसी की death orak की mother या father की war time पे, तो killed in action करेंगे, और अगर defense officers के बच्चे हैं, लेकिन JCO या OR की काटेगरी में ही है, ठीक है, तो आप defense officers choose करेंगे, ठीक है, तो अब यहाँ पे मैं क्या कर देता हूँ, मैं यहाँ पे civilian क्लिक कर लेता हूँ, ठीक है, आप अपने according यहाँ पे choose कर सकते हैं, अब देखो date of birth आपको भरना है, तो मान लेता है, मैं अपने according date of birth ले ले लेता हूँ, 25 September, और उ date of birth है, तो अगर मैं इसको कर देता हूँ January, तो भी invalid है, 2010 वाला नहीं बर पाएगा, अगर 11 में हूँ, तो या फिर मैं 13 में हूँ, या फिर मैं 12 के इंदर हूँ, तो मैं eligible हूँ, ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, अगर मैं class 6 के लिए भर रहा हूँ, मेरा जो birth है, वो 1 April 2011 से 31 मार्च 2013 के बीच में है, तो तो मैं भर पाऊंगा, ठीक है, डेट अब बहुत का ध्यान रखें, 1 April 2011 से 31 मार्च 2013 के बीच में हूँ, जब तो मैं इसे भर पाऊंगा, अदर्वाइस नहीं भर पाऊंगा, 9th class के लिए 1 April 2008 से 31 मार्च 2010 तक वाला ही भर पाएगा, 2012 डाल दिया, आप वही डालेंगे, जो आपका actual है, ठीक है, जो आपका actual है वो आप यहां पे details भरेंगे, अब आपको क्या करना है, father's name लिखना है, mother's name लिखना है, आदहार card number लिखना है, आपको यहां पर complete address, city, राज्य, pin code वगएरा, शब देना है, exam centers को कई बार आप आपके पास 49 choices available हैं अब यह choices क्या क्या है देखो अंबाला केंट है आर्मी स्कूल भटिंडा है भोपाल है चंडी मंदिर है चैन्नाई है दोला कुआ है दीमापुर है जैपुर केंट है ठीक है जलंधर है जम्मू के अंदर है ठीक है कालू चौक में फिर बुलिया गंग है ल फिल पास किरें भुट केह से जयर्में होगा है कर दोला कौक में तौक म्राश्थै कॉस्तैंकी कि बाला करें तौक मेंहिए लिएestonल ईवरी के शेत्रा हूं अब मैं धौलपूर को पास में भर सकता हूँ, अगर मानता हूँ कि मेरे रिलेटेव पुने में है, पुने में मैं easily convenient हूँ आने जाने के, तो मैं पुने भर दूँगा, ठिक, इस हिसाब से, जो भी मेरा convenience है न, वो मैं भरूँगा, यह तो सिर्फ किसके लिए exam center के लिए, ठीक है, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ exam center के लिए और भी कुछ नहीं है अब आपसे पूछा है school ठीक है first choice मेरा क्या है तो suppose करता हूँ मैं आरे में सजमेर चूज करता हूँ second choice मुझसे पूछा है तो मैं बोलूँगा कि bank law को चूज कर लेता हूँ third choice में बैलगाम ले लेता हूँ fourth choice मैं चैल ले लेता हूँ और fifth choice में धौलपुर ले लेता हूँ यह मैंने अपनी according set किया कि भाई RMS अजमेर मानलो मेरे पास पढ़ता है तो बच्चे से मैं आसानी से हर संड़े जाके मिल सकता हूँ RMS Bangalore चलो ठीक है दूर रहेगा लेकिन education ठीक रहेगी तो मैं अपनी according अपनी choice को यहां पर फिल कर सकता हूँ अब जब आपका medical होगा तो medical अब कहां से देंगे तो यह hospital की list है इन में से आपको hospitals चूज करना है कि मैं यहां पर medical के लिए जा सकता हूँ ठीक अब यहां पर जैसे कोलकाता है पूने है लखनाव है चंडी मंदिर है ठीक है बैंगलूरू के अंदर है जोदपूर के अंदर है ऐसे साउत में है अंबाला हो गया यह सारे हो गया तो इन में से मेरे जो सबसे पास पढ़ता है न मैं उसको यहां पर चूज कर लूँगा ठीक है आगराव मेरत यह वो हो गया जबलपूर जहांसी हो गया जैपूर हो गया तो मेरे नियर अबाउट पढ़ता है जैपूर मैंने जैपूर करूंगा अगर मैं यह करता हूं तो मैं को सिलेक्ट करना है कि किस में पढ़ रहा है तो मैंavenे लो मैंने आरम आफ में अपनलोर ले लिए उसका admission number लिख दूँघा उसका नीम लिखूँ गए और किस class में वो लिखूँगा अगर में got away ब्रदर यहां नहीं पढ़ रहा है तो मैं क्या करूँगा no को select कर दूगा ठीक है अब इसके बाद आता है document मुझे upload करने है पहला document क्या है upload your photograph मुझे मेरी photo upload करनी है उसके बाद क्या करना है मुझे signature upload करना है ठीक है यह दोनों upload करने के बाद declare पर click करूँगा और submit पर मैं यहां पर क्लिक कर दूंगा ठीक है चलिए तो यहां पर मैंने सारी डीटील्स भर दी है और अब मुझे सब्मिट पर क्लिक करना है तो मेरे सामने एक नया विंडो जो है वो ओपन हो जाता है जहां पर यह दिखा रहा है कि अपने स्टूडेंट की क्या-क्या इन्फरमेशन्स फिल की थी यह सारी चीजें जो मेरा चॉइस वगरा है हो सारी चीजें उसके बाद ऑप्षिन या तो मैं एडिट करूँ या फिर मैं कंफर्म करके सब्मिट करदों तो मैंने जो डीटेल्स भरी थी इन चेक कर लिया कि मैंने तो आपको दिखाने करता हूं तो यह एडमीशन फॉर्म सकसफिली सब्मिट एपलीकेशन नंबर यह दिया इसी एपलीकेशन नंबर का यूज़ करते वह घ वनाव को यूबाईल पह आया हैं उसी डीटेल को आपको सारी चीजें दिखा दी, आप अगर satisfied है, सब कुछ correct है, तो pay fee now पे जाएंगे, और उसके बाद आपके पास payment के options खुल जाते हैं, जैसे आप चाहें तो यहाँ UPI से कर सकते हैं, आप चाहें तो अपने card के throw कर सकते हैं, QR code scan करके कर सकते हैं, net banking के throw कर सकते हैं, तो ज्या QR code को आप scan कर दो, automatic pay हो जाएगा, ठीक है, आप इसे करके pay कर सकते हैं, ठीक है, चलिए तो अब हम वापस से राश्ट्री मिलिटरी स्कूल की website पे आ चुके हैं, CET corner से हमने tab open किया है, और यह instructions आप जब already पढ़ी चुके थे, तो मेरे पास एक option है, यहाँ उपर login का, मैं login की उपर जाओंगा, और जो मुझे details मैंने वहाँ पर submit की थी, like sunil kumar sharma 415 at the rate gmail.com, मेरा mail address, mobile number जो मैंने दिया था, 773-765-3468, और उसके बाद जो है, मेरा password मुझे यहाँ पर enter करना है, तो मैं यहाँ पर password एंटर कर देता हूं, ठीक है, पास एंटर करने के बाद मुझे क्या करना है, login पर click करना है, जैसे ही मैं login क्लिक करता हूं, तो यहाँ पर completely आपको login दिखाएगा, अब चुकी मैंने यहाँ पर payment नहीं किया है, तो मुझे application stage पर क्या दिखा रहा है, payment pending है, मैं proceed for payment पर जाके क्या कर सकता हूं, payment कर सकता हूं, अगर मुझे लगता है कि नहीं जलती हुई थी, ठीक है, तो मैं क्या कर सकता हूं, delete my application कर सकता हूं, ठीक है, यहाँ से, deleting your CET form will delete your application on your account, बत जो आपने पैसे भर दिये हैं, वो fees refund नहीं होगी, आप दुबारा से form को भर पाएंगे, इसका आपको ध्यान रखना है, अब अगर आपने complete successful कर लिया है, तो आप क्या कर सकते हैं, यहां से download कर सकते हैं, application form को, अभी चुकि application pending है, तो मैं update कर सकता हूं, application form को, जो भी मैंने details दिया था, उसे मैं जाकर, declaration में click करके क्या कर दूँगा, submit कर दूँगा, तो वो update हो जाएगा, अगर मुझे लगता है, ठीक है, सब कुछ full and final है, payment करना है, तो proceed for payment पर जाके, मैं यहां पर क्या करूँगा, your admission form submitted, यह मेरा number बता दिया, इसने, अब मुझे fees payment करनी है, मैं proceed for payment पर जाके, same as process continue करके, यहां पर क्या कर दूँगा, payment कर दूँगा, और फिर यहां पर सारी details cover up हो जाएगी, तो student, अब हम आजाते हैं payment option पर, और मैंने यहां पर payment option select कर लिया है, और इसी के साथ मैंने जो है, वो mobile से इसे scan करके payment complete कर दिया है, जैसे ही मैं payment complete करता हूँ, यहां पर मेरे पास success आ जाता है, और success आने के बाद, download करने का options मिल जाता है, that your payment for the admission fees has been successfully made, application number यह है, you will receive an email with the detailed of your payment and you can download the PDF format of application, तो मैं यहां से क्या कर सकता हूँ, download भी कर सकता हूँ, जो मेरे पास यहां पर आ चुका है, चुकि मैंने बात में options भी change किये थे, इस वज़े से application number change हो चुका है, अगर मैं इसे open करता हूँ, तो यह सारी चीजें जो मैंने यहां पर fill किया था, वो मेरे सामने आ चुका है, तो यह मेरे पास आ चुका है, अब चलिए मैं एक बार log out करके वापस login करके आपको बताता हूँ, जब मैं log out करके वापस से login करता हूँ, तो मेरे पास same detail ठीक है, और इसके बाद मैं login पे जाता हूँ, तो यह login हो चुका है, अब देखिए application stage payment मैंने done कर दिया ह है, ठीक है, अपडेट कर सकता हूँ, मैं application को, यह सारी details मेरे पास आ चुकी है, ठीक है, मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, डाउनलोड कर सकता हूँ, acknowledgement form यहाँ से, ठीक है, डाउनलोड कर सकता हूँ, application form, अब मैं चाहूँ तो अपडेट कर सकता हूँ, application form को, तो जैसे ही मै अपडेट पर यहां पर जाता हूं वो सारी चीज़ें जो थी कुछ अपडेट करने लाइक है नहीं यहां पर हाला कि जो इंस्ट्रक्शन में इन्होंने दिया था कि बिफोर बिग्निंग बिडिश्ट्रीशन हाता है चाहिए थे काटेगरी सर्टीफिकेट चाहिए टोटनी सोच्पोर्मरी सब्मेट हो चाहिए सब्मेट फोचुक है मैं चेहले सारी चीज आ चुक है अप्लिकेशन स्टेज क्या है payment यहां पर done कर चुका हूं मैं अब जैसा है इन्होंने बोला 5-7 days के बाद आपके पास email के थुरू आएगा तो मैं इससे application का acknowledgement है वो भी download कर सकता हूं मैं application form भी download कर सकता हूं तो यह था हमारा आज का process so I hope आप सभी को आज का session आसानी से समझ में आया हो फिर भी अगर कोई doubt या कोई query है तो अप नीचे comment section में comment कर सकते हैं within 24 hours आपके सभी doubt और queries को solve किया जाएगा और अगर आप हमारे साथ जुड़कर RIMC, RMS, All India Sanic School entrance exam या जवाहर नवोदे विद्धाले जैसे entrance exams की preparation करना चाहते हैं तो दिये गए number 773-76534-68 पर whatsapp के through भी details ले सकते हैं साथ ही साथ demo sessions के लिए अब हमारे application the online guru को play store से भी download कर सकते हैं जिसका link नीचे description में दिया गया है तो मिलते हैं आपसे अगले session में तब तक के लिए जैहिंद